नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर अड़सठ। अगर आप यही वर्कशीट english में देखना चाह रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। यह वर्कशीट 22 सितंबर 2020 की है। यहाँ पर बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपने अध्यापक का नाम लिखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक संस्था है। ठीक है, प्रधानमंत्री का चुनाव प्रत्यक्ष नहीं होता, यानी जनरल पब्लिक जो होती है, आम आदमी होते हैं, वो प्रधानमंत्री के चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं। वो किसके चुनाव में हिस्सा लेते हैं, अभी देखते हैं। लोकसभा में बहुमत दल गठबंधन के नेता को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। यानी इलेक्शन यानी चुनाव किसके होते हैं, लोकसभा के चुनाव होते हैं, किसी पार्टी के चुनाव होते हैं। और उस पार्टी में जो मेजोरिटी आती है, यानी 50 प्रतिशत सीटें जो पार्टी लेती है वो मेजोरिटी पार्टी हो जाती है। और उसका हेड कौन हो जाता है, उसका हेड हो जाता है प्रधानमंत्री। जो कौन चुनता है, राष्ट्रपति। ठीक है, राष्ट्रपति उसको प्रधानमंत्री बनाता है। मान लीजिए किसी पार्टी का 50 प्रतिशत सीटें नहीं आई हैं तो वो क्या बना लेते हैं, वो एक गठबंधन बना लेते हैं दूसरी पार्टियों के साथ। ठीक है, ताकि वो मेजोरिटी में यानी 50 प्रतिशत सीटें बना सकें। और फिर उस गठबंधन में जो मेन या उनका हेड होगा उसको हम क्या बना देंगे, उसको बना देंगे प्रधानमंत्री। कौन बनाएगा, राष्ट्रपति बनाएगा। ठीक है, यद्यपि प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है, यानी ज़रूरी नहीं है कि वो लोकसभा का ही हो, वो राज्यसभा का भी सदस्य हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री की शक्तियाँ, यानी प्रधानमंत्री के पास क्या-क्या शक्तियाँ होती हैं। प्रधानमंत्री सरकार का मुखिया होता है। वह कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता करता है, यानी कैबिनेट का हेड होता है वो। वह विभिन्न विभागों के कार्य का समन्वय करता है, यानी उनको कोऑर्डिनेट करता है, उनको देखता है कि वो सही तरीके से चल रहे हैं कि नहीं कर नहीं चल रहे हैं। विभागों के विवाद के मामलों में उसका निर्णय अंतिम माना जाता है, यानी कोई भी विवाद हो जाता है तो उनका निर्णय अंतिम होता है। सारे मंत्री उस उन, उनके नेतृत्व में कार्य करते हैं। जब प्रधानमंत्री अपना पद छोड़ता है तो पूरा मंत्रिमंडल यानी कैबिनेट इस्तीफा दे देता है। यानी अगर प्रधानमंत्री अपना पद छोड़ दे तो पूरा कैबिनेट डिसॉल्व हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। भारत में कैबिनेट सबसे अधिक शक्तिशाली संस्था है, तो कैबिनेट के भीतर सबसे प्रभावशाली व्यक्ति प्रधानमंत्री होता है। यानी भारत में कैबिनेट के पास सबसे ज़्यादा पावर होती है। ठीक है, सारे डिसीजन वही लेते हैं और उस कैबिनेट का हेड कौन होता है, प्रधानमंत्री। अब यहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री बताए हुए हैं। भारत आज़ाद हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस और तब पहले प्रधानमंत्री बने थे श्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो उससे बाद के लेकर के अब तक के देखिए सबसे लास्ट में श्री नरेंद्र मोदी नाम लिखा हुआ है। ठीक है, अब तक के सारे प्रधानमंत्री का यहाँ पर नाम दिया हुआ है, आप चाहे तो इन्हें पढ़ सकते हैं। चलिए प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न एक, मैं स्वतंत्र भारत की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री थी, मेरा नाम लिखिए। तो पूछ रहा है कि जब 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा देश आज़ाद हुआ, उसके बाद से लेकर अब तक सिर्फ एक ही महिला प्रधानमंत्री बनी है और उनका नाम क्या है, उनका नाम है इधर देखिए श्रीमती इंदिरा गांधी। तो ये आपका पहले आंसर, पहले क्वेश्चन का जवाब हो गया है, ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। फिर आता है प्रश्न दो, मैं राज्यसभा का सदस्य रहते हुए दस वर्षों तक भारत का प्रधानमंत्री रहा। परिवारजनों की सहायता से मेरा नाम पता कीजिए। अब यहाँ पर ऐसे प्रधानमंत्री का नाम लिखना है जो एक राज्यसभा का सदस्य था और फिर भी दस साल तक भारत का प्रधानमंत्री रहा। तो इसका जवाब है श्री मनमोहन सिंह। तो ये आप अपने क्वेश्चन नंबर टू के आंसर में लिख सकते हैं। ठीक है, फिर आते हैं प्रश्न तीन पर। कल्पना कीजिए आप वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री हैं। भारत कोरोना जैसी महामारी का सामना कर रहा है। ठीक है, आप इसे दूर करने के लिए क्या कदम उठाते? यानी यहाँ पर वो आपसे पूछ रहा है कि मान लीजिए कि आप भारत के प्रधानमंत्री हैं और आपके सामने ऐसी महामारी आ जाती है जैसे कोरोना वायरस आ गई, तो आप इससे उभरने के लिए, भारत को बचाने के लिए क्या कदम उठाते? ठीक है, यहाँ पर कोई भी गलत आंसर नहीं होगा, बच्चे अपने हिसाब से सोच समझ के आंसर लिख सकते हैं। उदाहरण के तौर पर मैं आपको दो चार बातें बता देता हूँ कि हमारे अभी के PRIME MINISTER श्री नरेंद्र मोदी जी ने क्या कदम उठाए थे। उन्होंने लॉकडाउन किया था, ठीक है, पीएम केयर फंड बनाया था जिससे कि वो आर्थिक मदद कर सके अपने देश की, ठीक है, मेडिकल कम्युनिटी जो है उसको सपोर्ट किया था, उनको पब्लिक को भी बोला था कि आप लोग उनको सपोर्ट करें, ठीक है। और धीरे धीरे क्या किया, धीरे धीरे जैसे जैसे ये बीमारी कम होती गई या लोगों को ज़्यादा बातें समझ में आने लगी कि किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है, तो धीरे धीरे करके वो चीज़ों को खोलते गए, यानी लॉकडाउन जो है धीरे धीरे ख़त्म होता गया। तो इस तरीके से आप यहाँ पर क्या कदम उठा सकते थे वो आपको यहाँ पर लिखने हैं। ये आपका आंसर होगा, इसमें कोई सही या गलत जवाब नहीं है, आपको जैसा ठीक लगे आप वैसा लिख सकते हैं। फिर आता है प्रश्न चार, अपने प्रिय प्रधानमंत्री के संदर्भ में अपने परिवारजनों से कुछ अन्य जानकारी एकत्रित करें एवं उस पर एक लेख लिखिए। वो क्या पूछ रहा है कि ये जो यहाँ पर जितने PRIME MINISTER अब तक रह चुके हैं, इनमें से सब आपका सबसे फेवरेट कौन सा है, आप उसके बारे में यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे आपका फेवरेट कोई भी हो सकता है, ठीक है। उदाहरण के तौर पर मैंने हमारे अभी के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं, आप चाहे तो यही लिख सकते हैं या आपके हिसाब से कोई और अगर अच्छा PRIME MINISTER है आप उसके बारे में भी ऐसे ही पंक्तियाँ लिख सकते हैं। जैसे कि नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जन्म 17 सितंबर 1950, ठीक है, 26 मई 2014 से अब तक लगातार दूसरी बार वे भारत के प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है, तथा वाराणसी के लोकसभा सांसद भी रह चुके हैं। वे भारत के प्रधानमंत्री पद पर आसीन होने वाले स्वतंत्र भारत में जन्मे प्रथम व्यक्ति हैं, ठीक है। इससे पहले वे 7 अक्टूबर 2001 से 22 मई 2014 तक गुजरात के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। मोदी भारतीय जनता पार्टी एवं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के सदस्य हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप चार पांच पंक्तियाँ लिख सकते हैं, आपका आंसर कोई और भी हो सकता है।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।